कि पंदरा साल बाद सत्ता परकावज कॉंग्रिसी अभी से सत्ता की गुमान में गुंडागर्थी पर उतरा हैं धार जले के पिथमपुर सेक्टर तीन इंडो रामा टोल प्लाजा पर आज कुछ कुछ कर्थित कॉंग्रिसी कारेकरताओं ने टोल कर्मियों से हमला कर टोल कर्मियों को बुरी तरह से घायल कर दिया है समले में तीन टोल कर्मियों गंभी रूप से घायल हुए जोने लाज के लिए इंडोर के अमवार अस्पताल रेफर किया गया बताय जा रहा है कि रमिश चंदर का श्यप नामक व्यक्ति के साथ टोल पर पहुंचे इन कारेकरताओं ने टूल कर्मियों को मुफ्त में गाड़ियां छोड़नी की धमकी देती और मारपीट की गुंडागर्दी कर रहे हैं इन कारेकरताओं का कहना था कि अब हमारी सरकार आ गई है और हम जैसा चाहें वैसा टूल पर होगा टूल प्लाजा पर कॉंग्रिसी कारेकरताओं की गुंडागर्दी और टूल कर्मियों से मारपीट की पूरी हर्कट टूल पर लगे सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई मामले को लेकर टूल मेनेजमेंट ने रमेश रंडर कर्श्यप उसके साथियों के खलाफ प्लाथ में की दर्श करवाई है चंद्र कश्यप के नाम से गाड़ी चलाने वाला था वो लेकर आया गाड़ी और वहां पे आके खड़ी कर दी हमने उससे ओन वसुली के बोला कि भीया टूल का पैसा दो तो उसमें सिधा गाल इक्नोज करने लगया मार बेंड करने लगया मार में पिक्ष्ट देने लगया हमने ओर रिक्रेष्ट की दिया हम नहीं चोड़ पाएंगी गाड़ी को आपको पैसा पे करना वड़ेगा तब तर में बहार निकल आया और में लड़तने कोला को पकड़ लिए उसमें से एक को सब्भे चोट आगी और तीसरे के एक हात में चोटे हो उसको पत्थर से कान की मुझे बार दिया अप अपको नाम बता आखिक है